खापा में रात करीब ढाई बजे वन विभाग कार्यालय में फोन की घंटी बजी और वन विभाग को सूचना मिली कि सावनेर तालुका के मैराकुंड गांव के सुनील निहारी पर तेंदुए ने हमला कर दिया है। तत्काल वन विभाग की रेस्क्यू टीम मैराकुंडी पहुंची और खून से लथपथ गंभीर रूप से घायल सुनील निहारी को अस्पताल में भर्ती कराया गया।
मैराकुंड गांव के सैतालीस वर्षीय सुनील निहारी किसान है। पिछले कुछ दिनों से उन्हें घर के सामने अपने जानवरों पर तेंदुए के हमले का डर सता रहा था। अंततः उन्होंने कुत्ते को भी पास बांध दिया। सोमवार सुबह करीब ढाई बजे कुत्ते की अचानक भौंकने की आवाज बढ़ने से सुनील निहारी की नींद खुल गई। उसने तुरंत एक लकड़ी ली और जानवरों पर हमला करने के इरादे से अंधेरे में छिपते हुए देखा और डंडे से तेंदुए को भगाने की कोशिश की। कुछ ही मिनटों में इस लड़ाई में सुनील निहारी के पेट के बाईं ओर तेंदुए के काटने से गंभीर रूप से घायल हो गया। उसके पेट में तेंदुए के दांतों के घाव गहरे थे और जब तक उसे इलाज के लिए भर्ती नहीं कराया गया तब तक उसका काफी खून बह चुका था। वन विभाग ने बताया कि फिलहाल उसकी हालत स्थिर है। तेंदुआ भी सुनील नेहरे की ओर झपटा और दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो गई। जल्दी ग्रामस्थ एकत्र हो गए और उसे तेंदुए के चंगुल से बचाया। कुछ ही देर में तेंदुआ अंधेरे का फायदा उठाकर जंगल की ओर चला गया। वन अधिकारी मौके पर दाखिल हुए और घटना का पंचनामा किया। खापा वन परिक्षेत्र अधिकारी S G Athawale, S D Gadlinge, Sanjay Katre, AP Bahekar, Tembu Toh और वन अधिकारियों ने तेंदुए की तलाश में गांव में खोजबीन की है, लेकिन तेंदुआ नहीं मिला। वन विभाग ने पंचनामा कर आगे की जांच शुरू कर दी है। INBCN NEWS के लिए खापा से डॉक्टर चंद्रकांत ठवरे की रिपोर्ट।